एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में कुल 25 प्रश्न हैं जो साइंस से हैं। सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए इस वीडियो का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन के गैसीय मिश्रण को क्या कहते हैं? तो कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन के गैसीय मिश्रण को क्या कहते हैं? प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि भूरा कोयला किसे कहा जाता है? तो देखिए लिग्नाइट को भूरा कोयला भी कहा जाता है। किसे? लिग्नाइट को भूरा कोयला कहा जाता है। अगला प्रश्न को देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सभी प्रश्न है जो Railway Group-d और NTPC के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहें। तीसरा प्रश्न है कि मेंडलीफ आवर्त सारणी को वर्गीकृत किया था। ठीक है, तो जो मेंडलीफ आवर्त सारणी का जो वर्गीकरण किया था तो किस पे किया था? वो परमाणु भार पे किया गया था। ठीक है, ये है जो प्राचीन आवर्त सारणी के बारे में बा-, बात कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि प्राचीन आवर्त, प्राचीन आवर्त सारणी के जन्मदाता कौन है? तो मेंडलीफ है। तो उन्होंने किस पे सजाया था तत्वों को? परमाणु भार के अनुसार। लेकिन अभी वर्तमान में जो मॉडर्न पीरियडिक टेबल चल रहा है वो उसका प्रतिपादन किसने किया है? मोस्ले। ठीक है, प्रश्न पूछा जाता है कि जो वर्तमान में मॉडर्न पीरियडिक टेबल जो चल रहा है उसका प्रतिपादन किसने किया है? तो मोस्ले ने किया है। ठीक है, और जो मोस्ले हैं जो किस पे सजाए हैं तत्वों को? तो परमाणु क्रमांक पे, जबकि मेंडलीफ किस पे सजाए थे? परमाणु भार के। ठीक है, तो अगला प्रश्न को देखते हैं। देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि एक चींटी किसी किसके अस्तित्व, यहाँ पर रिपीट हो गया दोस्तों, कि एक चींटी किसके अस्तित्व के कारण हर दिशा में वस्तुओं को देख सकती है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि एक चींटी है जो किसके अस्तित्व के कारण हर दिशा में वस्तुओं को देख सकती है। तो देखिए चींटी में जो आ-, आंखें कैसे होते हैं? तो संयुक्त आंखें होते हैं। ठीक है, कंपाउंड आई होते हैं। यही कारण है कि एक चींटी है जो चारों दिशा में देख सकती है। तो प्रश्न है एक चींटी किसके अस्तित्व के कारण हर दिशा में वस्तुओं को देख सकती है? तो किसके कारण? क्योंकि उसकी जो आंखें होती हैं कैसी होती है? संयुक्त आंखें होती हैं, कंपाउंड आई होती है। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कौन सा एंजाइम रक्त का थक्का बनाने में सहायता करता है? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि रक्त को थक्का जमाने, जम, जमाने में विटामिन पूछे तो विटामिन के है जो हेल्पफुल है। ठीक है, ये प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सा विटामिन है जो रक्त को थक्का जनाने, जमाने में मदद करता है, तो विटामिन के। लेकिन यहाँ प्रश्न है कि कौन सा एंजाइम पूछ रहा है, कौन सा एंजाइम रक्त का थक्का बनने में सहायता करता है, तो इसका क्या नाम है? ट्रिप्टेस। क्या नाम है? ट्रिप्टेस।
चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किस मिट्टी में केशिका सबसे अधिक प्रभावशाली होती है? केशिकत्व के बारे में आप सुनेंगे दोस्तों, तो एक प्रश्न है कि किस मिट्टी में केशिका सबसे अधिक प्रभावशाली होती है? तो चिकनी मिट्टी में होती है। किसमें? चिकनी मिट्टी में। देखिए केशिका क्रिया द्वारा पौधों में मिट्टी से जल एवं खनिज लवण का शोषण करते हैं। प्रश्न पूछा जाता है कि पेड़ पौधे हैं जो जल एवं खनिज लवण का शोषण करता है किस क्रिया के द्वारा? तो केशिका क्रिया के द्वारा, ठीक है। और देखिए उसी संबंधित एक और यहाँ पे जानकारी है, इसे भी देख लें। यहाँ पर है कि केशिका क्रिया के द्वारा पौधों में जाइलम के द्वारा जल एवं खनिज लवण पौधों के अन्य भागों में पहुंचता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि पेड़ पौधे में खनिज लवण खनिज लवण उसके हर एक पार्ट में किसके द्वारा पहुंचाया जाता है? तो जाइलम के द्वारा। और एक इससे संबंधित आता है प्रश्न फ्लोएम, जाइलम और फ्लोएम दोनों याद रखें। तो जाइलम के द्वारा क्या होता है? खनिज लवण है जो पौधे के अन्य भागों में पहुंचाया जाता है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पेड़ पौधे के जो रसोई घर क्या होता है? पत्ता होता है, ठीक है, उसका पत्ता होता है। तो वहाँ पर जो खाना बनता है तो उसको सभी जगह पेड़ पौधे के सभी भाग में कौन पहुँचाता है? तो उसका फ्लोएम हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों याद रखें कि पेड़ पौधों में खनिज एवं लवण पौधों के अन्य भागों में पहुंचाने की क्रिया कौन करता है? जाइलम। जबकि वहाँ से जो खाना बनता है उसको हर एक पेड़ पौधों के अन्य भागों में कौन पहुंचाता है? फ्लोएम। तो उसे याद रखें। तो यहाँ प्रश्न था केशिका, सॉरी यहाँ पर क्या था? केशिका क्रिया के द्वारा पौधों में क्रिया पूछे तो केशिका और किसके द्वारा? तो जाइलम के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है शरीर में भोजन ग्रहण करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो देखिए हम लोग जो भोजन करते हैं उस क्रिया के क्या कहते हैं? तो अंतर्ग्रहण कहते हैं, अंतर्ग्रहण कहते हैं। अगला प्रश्न को देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? यानी विषाणु की खोज किसने की सभी जानते हैं, इवानोस्की ने की थी। किसने? इवानोस्की ने। प्रश्न नंबर नाइन देखिए, नौ नंबर है कि हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है। तो देखिए हाइड्रोफोबिया कुत्ता के काटने से होता है, ठीक है। तो वायरस, इसका आंसर क्या होगा? विषाणु होगा, ठीक है। ऑप्शन में दिया रहेगा विषाणु या जीवाणु रहेगा, ठीक है, वायरस या बैक्टीरिया। तो जो हाइड्रोफोबिया रोग होता है वो रैबीज नामक विषाणु के कारण होता है, ठीक है। किससे होता है? कुत्ता के काटने से ये हाइड्रोफोबिया रोग होता है। तो प्रश्न क्या है? हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है किससे? विषाणु से। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न जो इंपॉर्टेंट है, जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। ऑप्शन में दिया रहेगा विषाणु या जीवाणु, ठीक है, तो किसके कारण होता है? विषाणु के द्वारा होता है। जंतुओं में होने वाली फुट एवं माउथ रोग किसके कारण होता है? तो विषाणु के कारण होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो शैवाल की उपस्थिति के कारण होता है। ये भी प्रश्न पिछले एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न को देखते हैं, बारह नंबर प्रश्न को देखिए कि पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि पानी की बूंदें हैं जो तैलीय पृष्ठ होता है उस पर नहीं चिपकता है, तो किस बल के अभाव के कारण? तो आसंजक बल का अभाव होता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे जरूर याद रखें कि आसंजक बल के अभाव के कारण है जो पानी के बूंदे हैं जो तैलीय पृष्ठ पर नहीं चिपकता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि जब बर्फ को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो जल के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए, जब बर्फ को आप जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म कीजिएगा तो पहले उसका क्या होता है? पहले उसका आयतन बढ़ता है, पहले आयतन बढ़ता है और उसके बाद घटता है, ठीक है, पहले बढ़ता है उसके बाद कम होता है। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न था। चलिए देखिए, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम तत्वों का रूपांतर रूपा, रूपांतरण किसने किया? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि प्रयोगशाला में सर्वप्रथम तत्वों का रूपांतरण किसने किया था? तो रदरफोर्ड ने किया था। अगला प्रश्न को देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किस का, किस किरण का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो किस किरण का तरंग दैर्ध्य पूछ रहा है, तो अवरक्त किरणों का जो तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। देखिए ये प्रश्न है, पृथ्वी की भूपर्पटी में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है? ठीक है, तो पृथ्वी की जो भूपर्पटी है उसमें ऑक्सीजन छियालीस पॉइंट एट जीरो, ठीक है, छियालीस पॉइंट एट जीरो प्रतिशत है जो पृथ्वी की भूपर्पटी में ऑक्सीजन की मात्रा है। ठीक है, तो प्रश्न क्या है, पृथ्वी की भूपर्पटी में ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है? तो छियालीस पॉइंट एट जीरो प्रतिशत। अगला प्रश्न को देखते हैं, हीरे का एक कैरेट कितने मिलीग्राम के बराबर होता है? ये भी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों कि हीरे का एक कैरेट कितने मिलीग्राम के बराबर होता है? तो 200 मिलीग्राम के बराबर होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि पानी की टंकी में काई को रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? Vvi प्रश्न है ये कि पानी के जो टंकी में काई लग जाता है तो उसे रोकने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो कॉपर सल्फेट का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न को देखिए, उन्नीस नंबर प्रश्न क्या है कि किस उद्योग को गोल्डन फाइबर के रूप में जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो गोल्डन फाइबर, तो किस उद्योग को गोल्डन फाइबर के रूप में जाना जाता है? तो जूट उद्योग को गोल्डन फाइबर के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि रेडियो सक्रियता की इकाई क्या है? तो रेडियो सक्रियता की इकाई क्या है? क्यूरी है। अगला प्रश्न को देखिए मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो देखिए मोनाजाइट है जो थोरियम का अयस्क है, ठीक है। मोनाजाइट है जो किस धातु का अयस्क है? तो थोरियम का अयस्क है। उसी तरह से अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि गेलेना किसका अयस्क है? ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। सीसा अर्थात लेड का। गेलेना किसका अयस्क है? सीसा, सीसा का। अगला प्रश्न को देखिए, तेईस नंबर प्रश्न क्या है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि वह कौन सी गैस है जो स्वयं जलती है लेकिन जलाने में सहायक नहीं होती है? तो देखिए हाइड्रोजन सल्फाइड है एक ऐसा गैस है जो स्वयं जलती है लेकिन जलाने में सहायक नहीं है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न को देखिए, पीएच मान का निर्धारण किसने किया था? ठीक है, तो देखिए जो पीएच मान होता है यह स्केल है, सभी जानते हैं। तो पीएच मान का, पीएच मान का निर्धारण अर्थात पीएच स्केल का खोज किसने किया था? तो सोरेनसन ने किया था, ठीक है। पीएच स्केल से ही किसी भी द्रव्य को हम जान सकते हैं कि अम्लीय है या क्षारीय है। तो प्रश्न क्या है कि पीएच स्केल का निर्धारण किसने किया था? तो सोरेनसन ने। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं, जो लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, कि विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए इसको निकोटिनिक अम्ल भी कहा जाता है और नियासिन भी कहा जाता है। तो इसे दोनों को याद रखें कि विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है, तो निकोटिनिक अम्ल या तो नियासिन, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये पच्चीस प्रश्न थे जो साइंस से थे, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट था, इसलिए इसे आप जरूर याद रखें। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर से मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।